Good morning students, I am your computer teacher and I will be started this class 4, chapter 2, computer and chapter 3 is Central Processing Unit, CPU, CPU की फुल फाहम होती है, Central Processing Unit और आज हम इसी पर डिसकस करेंगे, class 4 का फिर्स्ट चाप्टर हो चुका है, इसके बारे में, और आप सेक्ड चाप्टर बारे स्टार्ट में जा रहा है, Be carefully listen my voice and learn this chapter, Central Processing Unit, ये एक mind होता है, मैं आपको बता दू कि इस CPU होता क्या है, CPU हो एक hardware पार्ट है कंप्यूटर का, और ये जिस तरह से human का brain, उसका mind, मतलब brain की सारे काम करता है, उसी तरीके से, same purpose की आपका CPU, इसका फूरा work out होता है, processing चलता है इसमें, आप जो भी input प्रेस करत होता है कि होट से, वह हमारा CPU में process होता है, उसके बार हमारा output monitor में दिखाता है, अब ये किस तरीके से काम करता है, मैं पहले के बता दू आपको, IPO cycle क्या होता है, यहां पी input प्रेस किया दरता है, और इसके बार हमारा process होता है, P4 process, processing चलेगा, इसके बार output हमारा monitor पर show करता है, यह हमारा input keyboard हो गया, यह हमारा CPU में चाहिएगा, और फिर हमारा monitor पर show करेगा, अब यह CPU किस तरह से काम करता है, इसमें भी हमारा 3 types के आता है, CPU में आते है, MU, memory unit, इसके बाद आता है, CU, control unit, और last हमारा, ALU, arithmetic logic unit, किस तरह से इसका diagram बनता है, बना रहे हो है, आप उसे अपनी copy पे draw करेंगे, एक गॉस तरह से आता है, CPU, यह हमारा है, MU, याने की, memory unit, इसके बाद आता है, रीचे, CU में, control unit, इसके बाद यह कीची जाएगा, आपका, जाविप प्रोसेसिंग चलती है, ALU, arithmetic logic unit, यह secondary memory भी गलाता है, CPU सिर प्रोसेसिंग प्रोसेसिप आता है, इसके बाद यह, जहाता है यह इन्पूट दीपाइस जाएगा इन्पूट में से जहाँ करते हैं जैसे मैंने पहले भी बता रहा है उतको आउट्पूट जो भी यहाँ से जो प्रेस प्रोसेस होता है फिर हमारा आउट्पूट में लिखाता है ठीक है इसकी फुल को हमारा स्रीव क्या है कंट्रोल यूनिट M.U मेंपोरी यूनिट A.U आर्थमेर्टिक अर्थमेर्टिक लॉसिक यूनिट अर्थमेर्टिक लॉसिक यूनिट अब आर्थमेर्टिक लॉसिक यूनिट अब आर्थमेर्टिक लॉसिक यूनिट क्या है memory stores in the input data and results out this मतलब अब का memory unit होता है कि जिसमें हम जो भी हम data press करते है वो memory unit में जाता है वो process ही करता है उसके बार output में उसका information देता है control unit c u control unit कोई भी बहुत सारे function होते हैं उसको वो तयार करता है it takes care of the follow of data from into the memory means here input के चुभी में मेमोरी होते हैं होने control करता है और उसके बार तो सारे data समारे cp में प्रसेस होके output में यह निकि यह सब का अलब अलब work out होता है जो यह सब्सक्राइब काम करता है cpu में और इसके बाद वो output में दिखाता है next is alu automatic logic unit alu perform the calculation calculation करता है यह और बहुत स्पीड से काम करता है जो भी process होते हैं data को receive करता है और इसके बाद वो में मेमोरी में पहुँचाता है यह सारे data processing हमारी क्या क्या लाते है cpu alu receive the instruction addition यह जो की चूभी ayu मारे क्या करता है instruction और उसक्राइब को addition करता है from cu and data यह आपकी पास अबने इंपूर्ट यहां से प्रेस किया 1,2,3 या e,bc जो भी हम प्रेस करते हैं वह वारा cpu process होता है और वह one by one आपका lu से cu में जाता है cu से lu के alu में आता है उसके बाद वो monitor में शोहन करता है आपने दिखाता है वह पानी पीते हैं जो में water filter पीते हैं वह किस तरह से process होता है filter करने के क्या क्या processing होता है उसके बाद आपको एक fresh water मिलता है same purpose आपका USB में SCC तरीके से होता है कि जब हमें output इंडब directly आपका output नहीं मिल जाएगा उससे पहले की सारे processing input से CPU तर चलता है उसकी बाद आपको उसे output में दिखाता है ठीक है यह सार की सारे हमारे memory unit से output device में भी आते हैं यह सभी हमारे work out होते हैं यह आपको यह सारे जुमी पुना-पुना डायरा में बनाया है अभी आप इसे learn करेंगे पुर प्रॉपर का करेंगे अभी आपको CPU चेंट्रल प्रोसेसिंग यूट्र प्रोसेसिंग यूट्र आपको इसका इक डायराम करेंगे और इसे भी केर्फुली लर्न करेंगे इसकी बाद हमारा डेटा इंफोरमिशन मिलता है इसकी पूट्र आप इसे पॉपी में राइट आप करेंगे और इसे लैट भी करेंगे आपको कोई भी प्रोस्टन आपको पूछना हो इसे इस पोट नमर पर बात कर सकते हैं इसे आपको पीडिया के सेंड कर देगे ताकि मुझे शेक आपको पीडिया के सेंड कर देगे ओके बाइ